हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है दत्ता देवतळे।
मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे फ्यूचर CIVIL SERVANT पे। आज हम देखने वाले हैं Open Skies Treaty के बारे में। चलो शुरू करते हैं। पहले तो जान लेते हैं कि अभी ये न्यूज़ में क्यों है। अमेरिका का ये कहना है कि वो इस ट्रीटी से विड्रॉ करेंगे। क्यों? क्योंकि जो Russia है इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग ये क्राइटेरिया फॉलो नहीं कर रहा है और ये रिफ्यूज़ कर रहा है जो भी इसके क्राइटेरिया में पॉइंट्स आते हैं। ठीक है, अभी हम बात करते हैं एक्चुअली में ये Open Skies Treaty क्या है। ठीक है, ये जो ट्रीटी है ये प्रपोज किया था यूएसए ने 1955 में और ये साइन किया गया था 1992 में और ये फोर्स में आया था जनवरी 1 2002 में। ठीक है, इसके जो मेंबर्स कंट्री है वो सर्वेलेंस फ्लाइट कंडक्ट कर सकते हैं एक दूसरे के एक दूसरे के टेरिटरी पे। ठीक है, फिर अगला जो पॉइंट है वो है ये डेटा कलेक्ट करते हैं मिलिट्री फोर्सेस के, जैसे मिलिट्री फोर्सेस कहाँ पे स्टेशनड है और उसी के साथ मिलिट्री इक्विपमेंट्स के बारे में भी ये सर्वेलेंस करते हैं, जैसे आर्टिलरी गन्स कहाँ पे है, एयरप्लेन्स कहाँ पे है एंड सो एंड सो। ठीक है, और ये मॉनिटर भी करते हैं आर्म्स डेवलपमेंट के बारे में। ठीक है, जो भी न्यूक्लियर डेवलपमेंट होता है उसका। ठीक है, एक एग्जांपल से मैं बताता हूँ। अगर एक कंट्री ए है और कंट्री बी है, अगर कंट्री ए को कंट्री बी पे सर्वेलेंस करना है, अगर बी ने परमिशन दी है ए को, तो इनके दोनों के बीच में एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। ठीक है, उस वही नेक्स्ट पॉइंट है। इसके जो मेंबर्स है वो 34 मेंबर्स है और इंडिया इसका पार्ट नहीं है। ये जो ट्रीटीज़ इम्प्लीमेंट हुई थी उसका रीज़न था कि ओपन स्काईज कंसल्टेंट कमीशन की वजह से ये ट्रीटीज़ इम्प्लीमेंटेशन में आ गई थी। ठीक है, यहाँ पे 2002 से लेके 2016 तक सबसे ज़्यादा यूएसए ने यूज़ किया है इसका कंपैरेटिवली Russia से, मोर देन डबल। ठीक है, और इसके दोनों भी ये मेंबर्स है। मूव करते हैं अगले स्लाइड पे। अब देखते हैं कि इम्पैक्ट्स क्या है। ठीक है, पहले ही 2019 में यूएस और Russia दोनों ने भी वॉकआउट किया था एक Intermediate Range Nuclear Force Treaty से। ठीक है, और जो अभी New START Treaty है वो एक्सपायर होने वाली है two thousand, 2021 में। ठीक है, इन दोनों ही ट्रीटीज़ के बारे में हम थोड़ा-थोड़ा करके जान लेते हैं। पहले तो देखते हैं Intermediate Range Nuclear Force Treaty के बारे में। इंटरमीडिएट मतलब मीडियम रेंज, ठीक है, मतलब 500 से 1000 किलोमीटर की रेंज तक।
ठीक है, ये एक आर्म्स कंट्रोल ट्रीटी है जो U.S और Russia के बीच में साइन हुई थी 1987 में। तब ये एक सोवियत यूनियन था, अभी Russia है। ये साइन हुआ था 1987 में और ये एक्सपायर्ड हो गया था पिछले साल ही 2019 में। अकॉर्डिंग टू दिस ट्रीटी इसमें जितने भी लैंड बेस्ड मिसाइल है वो सब बैन है, ठीक है। उसमें बैलिस्टिक्स और क्रूज मिसाइल भी आते हैं, लेकिन इसमें एयर और सी बेस्ड जो भी मिसाइल्स है इसमें ये कवर नहीं करते हैं, ठीक है। फिर इस ट्रीटी में U.S ने सेकेंड ऑफ अगस्त 2019 को विड्रॉ कर दिया था और उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि जो अदर कंट्रीज़ है उसकी जो मिसाइल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है वो कंटिन्यूसली ग्रो कर रहे थे और U.S को अपना मार्केट बनाना था, इसलिए इसने विड्रॉ कर दिया था, ठीक है। फिर हम देखते हैं New START Treaty के बारे में। अब स्टार्ट का फुल फॉर्म दिया गया है स्ट्रैटेजिक्स Arm reduction treaty, और ये भी ट्रीटी U.S और Russia के बीच में है। अब आर्म्स रिडक्शन मतलब क्या, ये भी हम जान लेते हैं, ठीक है। पहले स्टार्ट वन ये ट्रीटी साइन हुई थी just after cold war, thirty first of July 1991 को ये साइन हो गया था और ये एक्सपायर हो गया था फिफ्थ ऑफ दिसंबर 2009 में, ठीक है। फिर इसमें क्या किया गया था, जो भी आर्म्स और एम्यूनेशंस थे इन्होंने डीलिमिटेशंस कर दिए थे उनके, और इन्होंने एक लिमिट ला दिया था कि इसके ऊपर वो स्टॉक्स नहीं रखेंगे एम्यूनेशंस का, ठीक है। फिर उसके बाद New START Treaty के बारे में ही जानते हैं, ये, ये इसका ही सक्सेशन है। इसको साइन किया गया था एट्थ ऑफ अप्रैल 2010 में और ये फोर्स में आया था फिफ्थ ऑफ फरवरी 2011 को और वो एक्सपायर होने वाला है 2021 में, ठीक है। अब सबसे बड़ा कंसर्न जो है चाइना का न्यूक्लियर स्टॉक पाइल, वो बिगेस्ट कंसर्न है यूएसए के लिए, ठीक है, क्योंकि इसकी यूएसए की ऑटोनॉमी भी इस पे क्वेश्चन हो सकती है। और अलॉन्ग विथ यूएसए साउथ और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़, इनको भी चाइना से थोड़ा डर के रहना पड़ता है, क्योंकि जिस तरह से उनका इन्फ्लुएंशियल चल रहा है साउथ चाइना सी में और इंडियन ओशन में, जिस तरह से वो काम कर रहे हैं, तो बाकी कंट्रीज़ को थोड़ा बच के ही रहना पड़ता है, ठीक है। इसलिए यूएसए एक ट्राई कर रहा है कि एक new arms control regime establish की जाए जिसमें चाइना भी पार्ट रहो, ताकि उनका जो चाइना का न्यूक्लियर स्टॉक पाइल है वो कंट्रोल किया जाए, ठीक है। आई होप ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.